Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मूर्तिकार योगीराज के बारे में। मूर्तिकार योगीराज ने एक ऐसा रहस्य बताया है, जब वे प्रतिमा बनाते थे भगवान रामलला की, तब हनुमान जी आते थे और यह सब कुछ हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। मूर्तिकार योगीराज ने सुनाया एक ऐसा किस्सा। प्रतिमा बनाने के समय रोजाना आता था एक बंदर। अरुण योगीराज ने अचंभित करने वाला एक किस्सा बताया। अयोध्या राम मंदिर में 22 जनवरी को रामलला विग्रह में पूरे विधि विधान के साथ विराजित हो गए। इसके अगले दिन से ही राम भक्तों का राम मंदिर में जन सैलाब उमड़ पड़ा। पूरे देश से राम भक्त अपने रामलला के दर्शन करने के लिए आतुर हैं। इस बीच मूर्तिकार अरुण योगीराज ने एक ऐसा किस्सा बताया जिसे सुनकर आप भी अचंभित हो जाएंगे। पूरे देश में रामलला की मूर्ति के लिए अरुण योगीराज को बहुत प्यार मिल रहा है। अरुण योगीराज ने सात महीने में प्रभु श्री राम की प्रतिमा को मनमोहक आकार दिया है, जिसमें रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की गई। जिसने भी रामलला की प्रतिमा को देखा वो मोहित हो गया। ऐसे में अरुण योगीराज का एक इंटरव्यू बहुत वायरल हो रहा है, जिसे हम आप लोगों के साथ साझा करना चाहते हैं, जिसमें उन्होंने हनुमान जी की कहानी को बताया है। योगीराज ने आज तक के इंटरव्यू में बताया है कि उन्होंने प्रतिमा बनाने के दौरान के अपने अनुभव को इस प्रकार से बताया। उन्होंने बताया कि प्राण प्रतिष्ठा के बाद मूर्ति की आभा ही बदल गई। इसी के साथ उन्होंने एक बंदर की कहानी भी बताई जो रोज़ाना उनके पास आता था। अपने इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया, राम भक्त भगवान के पाँच वर्ष के बाल रूप को योगीराज ने पत्थर पर उकेरा है, जो कि उसके मुताबिक बहुत ही जिम्मेदारी का काम था। मूर्ति को तराशने में उनको सात महीने का समय लगा। इसके लिए उन्होंने बहुत मेहनत की है, क्योंकि पाँच साल के बच्चे के अंदर प्रभु राम को ढूंढना उनके लिए एक चुनौतीपूर्ण कार्य था। अरुण योगीराज ने एक किस्सा शेयर करते हुए बताया कि जब वो मूर्ति बनाने का काम करते तब रोज़ाना एक बंदर शाम पाँच बजे उनके पास आ जाता और उन्होंने कहा कि हमारी साइट पर भी ऐसे ही हर दिन हनुमान जी पाँच से छः बजे आते थे और ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाते थे। उन्होंने अपने अद्भुत अनुभव को साझा करते हुए यही कहा कि by love God one India. यह बंदर प्रतिदिन पाँच से छः बजे आता था और जब तक मूर्ति का कार्य चलता था तब तक उस मूर्ति को निहारता रहता था और फिर शाम समय होने पर वापस चला जाता था। Okay guys, I hope video आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay, bye bye.